पलामू जिले के चैनपुर के बोकिया में हुई जब्त बालू कार्रवाई मामले में पलामू पुलिस ने रिपोर्ट तलब किया है जिला खनन विभाग से। ये जिला खनन विभाग से पलामू एसपी संजीव कुमार ने रिपोर्ट मांगा है। कई बिंदुओं पर रिपोर्ट मांगी गई है कि आखिरकार छह दिनों बाद भी प्रशासनिक कार्रवाई किए जाने में देरी क्यों हुई है। कई बिंदुओं पर मांगी गई रिपोर्ट में ये बातें जानना आप सबको जरूरी है कि 20 जून को एसडीएम सदर के नेतृत्व में बालू के स्टॉक यार्ड पर छापेमारी की गई थी और छापेमारी में 50 से भी अधिक वाहनों को जब्त किया गया था। ये सभी बड़े वाहन दूर प्रदेश राज्य अलग अलग राज्यों के से आए हुए थे, जो डंपिंग यार्ड से यहाँ से बालू का उठाव कर ले जाने वाले थे। इन सब पर हुई कार्रवाई के बाद से लगातार कई मामलों का खुलासा जहाँ परत दर परत हुआ, वहीं प्रशासनिक कार्रवाई के में देरी में कई नित नए बातें सामने आती रही, जिसका अब तक पर्दा नहीं उठ पाया है। हालांकि वहां से चैनपुर अंचलाधिकारी ने रिपोर्ट जिला खनन विभाग एवं सदर एसडीएम को सौंप दिया है, लेकिन अब तक प्रशासनिक कार्रवाई नहीं की गई है, जिस पर जिला खनन विभाग से कई बिंदुओं पर पलामू एसपी संजीव कुमार ने रिपोर्ट मांगी है। देखने वाली बात होगी कि आगे चल करके इस जब्त बालू के खेल में आखिरकार कौन-कौन से गुल खिलते हैं।